मैं देख्या दिल विचार के इस्क हग का जित इस्क मेहर से आईया अवल मेहर है ते प्रणिस्वर एक्षरतीत ने इस मेहर के सागर में अपने हिर्दे का पूरा विश्थार पड़न किया है कि स्वाइब तो पर सुंदर सार यहीं समझता है कि हमारी लोके के इक्षाओं की पूर्थी मेहर का सागर है अब सूचे का लोके के एक्षाओं क्या है कै आपके घर करूड़ा रूपय की आमदनी हो जाना आपके घर पुत्र रत्र या फोट्र कि प्राप्ति हो जाना अच्छा वीवाह हो जाना गिरहस्ति बस जाना या आपको कोई मेंश्टर का पद मिल जाना इक कितनी ऊछी बात ह आंतार पर सुंदर सानथ को यही बाते करते हुए देखा जाता है कि आज ही हो गया आज ही हो गया किसी का अच्छा भॉन बन गया तो भी 하는데 कफो राजी की मेहर से NICK कई ऐसे का पॉमपर हमें मुझे भी पड़ता है लेकिन वास्त्रिक्ता क्या है कि आधी नरायन की बनाएवी स्रिष्ठी में हमारी प्रतिवी लोग जैसे असन्द क्यों प्रतिविया और कहा जाए तो बिचारवी आधी नरायन नीडाकार से परिए के बाद भी नहीं जानते हैं इस समस्त स्रिष्ठी का स्वमित किसके पास है आधी नरायन के पास हमारी प्रतिवी में कितना दुख है बुड़ापा है मृत्व है संगे समधियों से बिचुड़ना है रोग का कष्ट है सब कुछ है फिर भी इस दुनिया में जैती किसी को किसी देश का प्राइम मिनिस्टर का पद मिल जाए राजपती का पद मिल जा तो बहुत बड़ी उपलती संचता है कि हम संदर साथ को तो एक इस्टेट का या देश का एक मिनिस्टर का पद मिल जा तो हम कहते हुए नहीं थकेंगे कि देखो हमारे जैसे मेर तो किसी पर नहीं हमें कितनी बड़ी मेर्द हो गई लेकिन पृतिवी जैसी असन्ख्यों पृतिवियों का जो स्वामी है अब सूचिए कि पृतिवी से ज्यादा सुख क्या है स्वर्ग में स्वर्ग में बढ़ापे का कश नहीं है मिद्वर्ग कर देखो अब मानोतन मिलें जिसमें हम पर मात्मा की खोज कर सकें अब विशुपराण में एक स्लोक होता है गायंत दीवा किलगित काने धन्या पूति भार्ग भूमपादी स्वर्ग अप्वर्ग पदमात पूति भूंति हुए पुर्षा सुरत प्रॉत कि स्वर्ग में बैठें वी देवता भी यह काम ना करते हैं कि ही पर मात्मा हुआ है अग्या पूर्ष सब्सक्राण है सबसे भीचारणे तध्य है ए पृतिविपर रहता हुआ मानों कि कि स्वर्ग जाना चाहता है और स्वर्ग में रहने वालती हुआ था पृतिवीपराने के लिए तरस्ते हैं वह भी भरियादा से उस्विए पृतिविपराना उंपी अपनी स्वतंतवता है यूज वे पैठें महापरले में तो बैकुंट की लाइक को प्राइक जिस बैकुंट के लिए प्रत्वी वाजी कठोर तब करते हैं वो बैकुंट वालों को भी यास कि स्वभाग्य में नहीं है कि वे अच्छा तिक पर मात्मा की कोच कर सके क्योंकि वहां वहां हमेंसा यौन आवस्ता रहती है मिलतु काकश्ट नहीं है पुड़ापे काकश्ट पृठवी पर जिन कश्टों से शुट्टी पाने के लिए हमें अर्शागर का गोटा पढ़ते ह हैं वे सारे सुक्त तो पाइकुंट में पहले से उपलब है कि हम सुन्दर साथ है कि जब गुमर्च भी जाते हैं तो नारियल चलाते हैं बाई जुराजी जाते हैं तो चुनेरी चलाते हैं चूड़ियां चलाते हैं क्या कर नहीं करते हैं जैसे देवी देताओं के मंदिरो किया जाता है हम भी वैसे ही करते हैं जब कोई घष्ट हो तो राजी से प्रार्धना करना हुआ अधिकार है लेकिल छोटे छोटे लोफिक पदाथ्टिक लिए जब मन नते हैं और जब कोई हमारी लोफिक चाह पुरी नहीं होती तो अमारे मन में आता है कि इससे अच्छे तो कि मंदंव कि पीज हते तो हसमान भचाए कर देते तो बैसों माता करें हमारी किया है अग्यूश्ष फुरी हो जाती है आप एक सुशते हैं कि अप अपने प्रेम के उपर कितना बड़ा क्लंक लगाने जाए कि आप इस देटान को एक लो के दिशान से समझे हैं किसी चीज की मांग देखती है कि आप नहीं कर रहे हैं तो किसी पड़ोसी की पति से कर लेती है जिब आपके पती को पता चलेगा कि मेरी पती पड़ोसी just मांग करक अपने काम चलाती है तो उसकी हजेप नहीं की अविक XP सीता ने तो कभी कोई आचना नहीं है पंद में चोड़ बेदा वायर से रखती रही है कोई कोई गिला से कभी कभी धुड़ा बहुत का देती थी कि बहुत कास्ट है लेकिन दुरुपती ने भी अपना सतुत्त नहाया कभी किसी के अलेहाथ नहीं कितना सुन्दर साथ है जो सिपाली के असर पर लक्षमी जी का पूझा नहीं है और आजकल परंपरा चल गया है कि तारुजयने करुप से कहा जा रहा है कि जब इस समसार में आए हैं तो में देवी तेवाओं की पूझा करने ही पड़ेगी क्योंकि राजी के प्रेम का हमें असास नहीं है मेहर का साग युगल शरूप का स्रिंगार नक्स सीख तक जब हम अपने आखें बंद करते हैं युगल शरूप पर सुबाचा लखने लगते हैं के लिए अपने पर कि अपने निजारा निया है तो समय लएना चाहिए कि वाहिद्य की रस्धारा का स्वाध हमारी अंतराथ मा करने है कि हमें यही बेटे बेटी अपनी पराग्म का स्वताथ से बेखने लगेए हम इस मायावी मिठी के तन से अलग हो चाहिए हमें ऐसा लगे जब हम चितुने बैठते हैं तो हमारा भी सिंगार नक्से सिक्क वाइस चाहिए तो ऐसे की सिया माजी का तुक्राइब और राजी का संफून नूर नक्से सिक्क का जो नूरी सुदर हो पुरे परमधाम में चप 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 पर नचर आए तो लगता है कि मामारी पहार को तुक्राइब हो तुक्राइब लेकिन यह सब कुछ नूरमाई प्रतितम ऐसा लगता है कि दूद से भी उज्वल और मिष्री से भी मिठा जो जो आप सुचिए दूद से करोड़ों गुना जो जो जलता लिये हैं माधूरता की मिठास को अपने अंदर से मिठे हुए जल चलकार करने हैं इसमें हम क्रेड़ा कर रहे हैं जिदर नजर जाती हैं वहां एक-एक रंग से असंतों रहों की आपने निकल लिए हैं ऐसा मुझी समदर मारी आत्मा के चक्षिओं के सामें बिष्ट उचे होने लागी है तार्टमबारी के कोई हमेस बिना रटे बिना पड़े भी प्रगाश्टित होने लगी तो समय लेना चाहिए कि अब हमारे हिर्दे में राजी का मेर का सागर की होता है कि अपने अभी चपाई सुने है कि मैं देख्या दिल विचार के इसका हक काजित है इसके मेहर से आया हुआ सबसे बड़ी मेहर क्या है कि हमारे हिर्दे में राची का प्रीद इसके से बड़ा और कुछ भी नहीं अट्वा सागर इसके का सागर है चठा सागर इंद का सागर है कि आप सुच सकते हैं कि यहां क्यों कहा गया कि अवल मेहरतित सबसे बड़ी कि अवल का दो अर्थ होता है एक तो प्रारम और दूसरा सरूप और इसमें दोनों वर्थ चलिए कि जब राची की हमारे पर प्रेम की वर्षा होने लगी तो वह पहली मेहर है और सरूपर मेहर क्योंकि इस्क में ही इल्म है इस्क में ही निश्वत है इस्क में ही नूर नेर्चिर की सुभा है कि ज़िए हमारे अंदर प्रेम ही ने रहेगा तो यूगल सुरुप कि छभी हमारे हिर्दे में अंकित कैसी होगा लाओ प्यार करो दितार तो इसी संदर में का गया है हाb हमने राजी के प्रेम की करेमगु को नहीं संच अधिए ए आधाराज मांगे सा भएक तो सकता है राज मांगें तौज अपना दिल देते हैं अपने दिल में तर आहे अपने इच्छा और राची अपना दिल देना चाहते हैं लुटाना चाहते हैं लुटा तो चुके हैं आंतरी गृप से लोटना भी नहीं चाहिते हैं इससे परेम का रस आता है और उस प्रेम के रस में हमारी आत्मा नक्स से सिख तक रुपकी लगादे हुआ है जिस प्रेम के बस में राजी को रहना है उश्का है है हम यहीं की नहीं समझ पाथ है पूरे देश में सुमिदर सब्सक्राइब है कि मुझे लगाना पड़ता है चोटे बच्छे पले तो मैं भी का जीता हूं उन्हें कि में कि संस्कार बने लेकिन जो समझार बेखती है जिनकी वह 20 से उपर होगती है है यह यह दि वह 40-15 साल के में मेहार का गोठा पर रहता है bardziej apartrant in the future मेहर के साधर को अपनी हिर्दय में आत्मसाद करना होता है और मेहर के साधर में टुपके लगा कर राजी के हिर्दय में प्रवेस करना होता है जो हम हैं इस परे से अभर preach करके जो हुआ है उसके स्वरूप में एक ग्रूब होना है कि जीवान का सब्सक्राइब कर तो नदर से वह आवाज क्यों ने लिकलता है यह वह तो तेरे से प्रेम करते हैं और तेरे प्रेम में डूपकर तेरे जैसे ही बनताता है हम अनाधिक आल से तो उसके ही सुरूप हैं यह और रहेंगे लेकिन हमें खुद का बोर्ड है हमाराजी निजने कितने जन्मों से माया के देवी देताओं कि भक्ति करते करते उसी संस्कारों में पल चुका है जब बोटा का पार्ट लेकर यह करते हैं राजी मेरा यह करते हैं सीथाने राम से कमीद्व को याचना नहीं की संसारे सीद्ग प्रेैम याचना नहीं क Cameron देना में झारे और और परेम के वसी उत हुका राजी जो लेड़ी एक हमें दिखा सकते हैं उसको देखने कभी हमारा नेटी तदी अब रेज में गोपियां थी किसी भी करह के लोके स्वार थी गोपियां जो रोकर अपना लोके दुख कभी करती नहीं होता भी नहीं जो अप्षादी से परेगा लाव को तो क्यों हो सकता है कि तो कि अज़्यम में आधिया है कि इसर से पीड़ीत हैं सब कहते हैं कि गुरुदी एक वार तो कहीं जो मार से उठी करणे कि रामकृष्पनमंस को अपने अपने अराध्या पर हमको राजी पर विश्वास देए हम विकार जाता है कि इतने दिन पाठ कर लो यह संकर ड़ जाए यह तुम्हारी इच्छा पुरी हो जाए करते हैं हम लोग हम इक चाहों के दाज तो है लेकिन राजजी के प्रेम के प्याले पीना हमेश्य कर देखा इस कि माँ कि यव अपने एक बार दॉश्य को अपने बोज में छिलती है कि संभावय रात को थोके सम्हलब लग्सामका भी कर देता है उसके विस्तर गिले जा कि महां सोचती है गिले विस्तरि हुआ लेकिन अपने बच्चे को इक इस अल का बच्चा योग एक साल का बच्चा है कुछ भासा नहीं समझता कुछ भॉल नहीं सकता लेकिन बच्चे के प्रेम ने जन्म देने वाली मां को बस में कर दो तो मां से नहीं कहता है कि मां मुझे अच्छे विश्टर पर सुलाओ मां को भी विश्टो करके शुलाना पढ़ता है जब इस दुनिया की एक मां इतनी मंता रख सकती है तो आप अक्षरादीद से क्या कर रहे हैं आप अधार सुनल साथ नहीं सिंशता यो राजी कि विश्टो कर रहे हैं जो एक बार पुकारने पर दस्वार जीजी कहने के लिए तैयार है जो अपना दिल पहले ही दे चुका है हार चुका है मासुक है मुखे करी तो दिल दे तुछ कहें तुदे पड़ू कर जो मैं तुश अधिक बुलाए इन गुद्रान की अर्स कर बैठे लगाए अब सुचिए हमने फुकारा नहीं था वह स्वें होता है हमारी आत्मा के दाव दिन में अखंडुक सबीरत मान लेकिन हमारी आखें अगया के पर्दे को भीद नहीं पा रही है कि माया की आखें माया के दिन से को देख सकते हैं जब हमारे अंतर चक्छु खुझ जाए उस प्रेम लिए लिए लगाने पर उस्ता हमारे अंतर चक्छु राजी को नक्ष से सिक तक दिदार करने के लिए इस से लगते जाए लेकिन शुनर साथ को जीव भाव को प्राप्त रहता है अपने जीव की आँखों से संसार को देखता है उसी उन्हीं भाव से राजी को भी देखने जाने से यह मिलता है यह मिलता है उसको क्या चाहिए राजी के दिल पर सासन करना नहीं चाहिए कि मैं आपको एक लोकिक दिश्टान देता हूं कि मरेदा पुरसुत्तम राम कि सीता को बन में निर्वासिक कर देते हैं कि सारी प्रजा वाई रूप्स्टत क्या देखती है कि भगवान राम तो महल में रह रहे हैं अच्छे भोजन करते होंगे अच्छे सहीया पर सुपे होंगे लेकिन राम के हिर्दे की पिड़ा को किसी ने समझा सीता से अलग होने के बाद राम के जेरे पर कभी मुस्क्राइब भाट नहीं आई मर्यादा पुरसुत्तम राम अपना करतब पूरा कर रहे हैं उनके हिर्दे में प्रेम की एकसक है कि कदार्चित सीता मेरे पास होती है कि रज की घर्म की मर्यादा बिवरस कर रही है सीता से डोध रहे हैं एक सीथा आती है इन्हों प्रजा मांग करती है कि नीशिता को अगन पर इच्छा देनी नहीं होगी कि वे पवीत्र है कि नहीं मैं सब्सक्राइब लेकिन उन्हें अब भी सिंहासन पर बैशना है अपने दोनों बच्चों को प्रेम देना है लेकिन स्वय महिर्दय प्रेम से सुना है लेकिन उस प्रेड़ा को कोई नहीं सुना सकते हैं सिख कि मतुरा चले जाते हैं अधर गोपियां प्रेड़ा में तरप रही है लेकिन वुकाय तु सकती है कि से कि Нिश्टूरएं में शोड़ कर चला गया लेकिन से के यह देग की प्रैट को शाइद गुपियां भी पूरी तरह से नहीं सब्ग सकते हैं उद्रह से करते हैं। मुही ब्रज विश्डट रहें। मैं ब्रज को भुला नहीं पाई हैं गोपियों कप्रीम। हर पल उन्हें याद आता है यसुदा महा का प्रेम उन्हें याद आता है ऐसा नहीं है कि कृष्ण निष्ठूर है लेकिन लोक मर्यादा उन्हें निवानी पड़ रहे हैं आप सोचते हैं कि आप प्रद्दिन वानी पड़ते हैं आप जीतवनी करते हैं राजी नहीं आते हैं राजी निश्ठूर है इसा नहीं है जितना प्रेम कर रहे हैं उससे चार गुना लाखों गुना राज्जी प्रेम कर रहे हैं क्या सूचेंगे कि समयलित होते ही दर्शन उन्हें लगता है सारी मरेदाइं मिट जाएंगे को ध्यान बक्ती नहीं करना चाहिए राजी को सोटी पर परिपक्ष करना चाहते हैं कर आपके मरेदाओं को निभाते हुए ही आपके त گल्गे में बैस अब कि जिसे आप महर कर रहे हैं वह आपकी आत्मा के खाबfsभ मेरे और देखता रहता है कि जिसके हिर्दे में बसता हूं मेरे से कि Metall Did अब कि और तो कि लगर जाते हैं आप तिवी सोचे है मैं देखूं क्या घिलाता है क्या प्रिता है अ詫िक का आथिति करणते हैं वो अपनी सामर्थ अनुसार स्वहिम से अच्छा खिलाना चाहेगा आपको अपने से ज्यादा सुखी रखना साइए पर यह है कि क्या हम सुन्दर साथ भी अपने से ज्यादा राजी से प्रेम करते हैं कदापी नहीं है हमारा जीवन बेक्तिकत सुखों के लिए होता है हम 24 गंटे में से एक घंटे दो गंटे मुस्किल से दे पाते हैं कि अब सुन्दर साथ को धन्यवाद है कि जूंके मादम से प्राते काली लग जाते हैं लेकिन कदाचित देश का सारा सुन्दर साथ इसी भावना से ओत्पूरत हो जाए अब है कि प्रत दें एक घंटे ध्यान कर ले कमसे करें एक घंटे तो गंटा ऐगनटा बाणी के ृस्वादे के चिंतन तो अब हम और्थों पारजन करने दस घंटे कर्च कर सकते हैं किसी इसरीोने बहुल्त हुघ कर कर देखें एक घंटा नहीं कर सकता आदे घंटा तो करी सकता है है हुल को सब्सक्राइब करने हिर लम करते हैं कि हमीर उ्दै स्वामी दो मेरे क्रानें मेरे से नहीं कर दिए राज्जी महाराज मैं क्यों महाराज बनाते हूं अजकल बहुत सी तुम बना चल रही हुआ कई जगों पर सुनने को मिलता है कि राजी सवामी तो जैही नहीं पहुते प्राणत प्यारी के चाही रहे हैं तॉझे वह गटना ऐादा गुजंद इम्हेरो दिन पुरे तरही एक बर सरकार सी ने कहा कि है कि लिए सथकर महाराज की यह नहीं बोखते हो इस में जानता हो कि आप सजिटम pecु महाराज की जएजा बूलते हैं तो आप अपने सद्व मराज को लक्ष लेकर करके बोरते हैं। आने वाली पिड़ी मैं नहीं चाहता कि जदी मैं बोलुगा तो मेरे देखा जुति की आने वाली पिड़ी भी बोलेगे। हो सकता है, उसका बाव मेरे प्रति हो। तो मैं वो बोला तो जा रहा है सद्गु महराज की जाए लेकिन मुझे नहीं लगता कि कोई निजानन्द परब्रम की आनन्द सुरुपा स्यमा जी का ध्यान करके बोलता हूँ तो यहां के तनों का ही ध्यान करके बोले इस जैसर करशी के दबाव देने पर भी मैंने कभी भी कि आज दक सद्गु मारा की जैने बोला है अब मेरे सामें एक और दुट्रा आती है जो मैं कहा देना चाहता हूं संसार के किसी भी ग्रंतिम सच्टानन्द परमात्मा के लिए जय सद्ग क्योंकि जय किसको बोला जा जिसका कोई प्रतितनति जय तो महापूर्सों के लिए चर्चा करते समय कई बाते मन में छीपाई रखनी पड़ती है क्योंकि सुर्ताओं का अस्तर सबका एक जैसान लोग परमपरा का निर्वाह करता है यदि उसका अधात्मिक अस्तर उंचा नहीं हुआ तो अर्थ का नर्थ तरवेटता है अज हमेरे समाद में चैकारा के एन यह सबक्रावमए है है कुझ जहां है वहाँ पृतिदंद hip12 के उसमें एक चैल लगाना स्वभाविख रिंगनटों परमात्मा का तो कुई प्रति तक फार अचान्द मैंडें रहें तो माया उनके चरणों की दासी है जितने महापुरुस हुए है सभी उसकी प्रार्थना करते हैं अक्षरातीत से प्रे कौन है वह दुरात्मा का भी है पुर्णियात्मा का भी है देवता का भी है उस सप्का है उससे इसी का विरोध नहीं है को इसको माने या ना माने लेकि प शक्रमेस्वर के चैनकमल मेरे हिर्दे मेरे जा जा है। कि अपने इस ब्रमाण में चैनकमल प्रहते हैं। वह अपर्तिज्वन्ता चैनक सकती है? गुए अइसी आवस्था में। लिए कर भूद को कुछ ने कोई परद्वन सकते हैं कि जकल दो है नीं का हर महापूर्स का मैया से समर्श करना पड़ता है तब उन्हाइध कुरा है महावेड स्वामी को भी बुदत दाप्त करने के लिए जिनेंदर बनने के लिए उन्हें संहर्ष करना पड़ता है कई वर्सों तक ठोड़ तप करना पड़ता है लेकिन सर्व सक्तिमान सकल गुर्ण निदान पुरह बना सचता अनंद अक्षराति जो पूर्णात पूर्ण है कि अनंद कि प्रेम का साघर हम्नान का साघर हम अनंद का सराय वाला किसे पर्तितंगता रखेंए मैं अपने प्राणी से कैसे बोलूँ क्योंकि वो मेरा जो प्राणी सोरा नहीं और उसकि ज没事 पृूंब कर दूने मेहिमा को मैं चोटा पनाओ इसलिए गले कंभी कि पूरे मंद से जय नहीं बोलते हैं कि कहीं दवा में बोलना पड़ता है कि लोग यह इसा ना समझे कि राजय समय इसके विभीरों कि अब तो खुले बाते चल रही है कि जय क्यों नहीं बोलते हैं जैकि कोई चारो बेदों में उपनिसद में दर्शन सहस्त्रों में किसी भी प्रणाम किया जाता है लेकिन जय बोलने के लिए कोई वेद का मंत्र नहीं है कोई उपने सब्सक्राइब कर सकते हैं कि अब संसार में देखा देखें हमरे स्वाद में परणपराद चल गई है अलग अलग अनन्द स्वामी की जय है प्राणन प्यारे की जय है इसके जैसा कोई नहीं उससे कि तुलना का प्रस नहीं होता कि मैं उसकी जय करा हूं वह सर उपर है मेरे सबस्व है किसी जैसार कोई काम्ना कर सकता हूं कि क्योग कि यदि मैं उसके प्रेभं को क्रंकित करता हूं कि यदि उसको को जय मानता हूं तो लगता है कि उनके समकाच मैं किसी और को भी मानता हूं कि अब सकता है मेरी पातें सुन्दर साथ को भी अच्छी में लेकर जदी हम आंतरी ग्रुप से अपने प्राणिस्वर अक्षराती के हिरुदे में बैठ का टुपी लगा कर देखेंगे तो यहीं लगेगा कि हमने राजी के दिल को समझाने हैं कि इंतन में प्रकण आता है जि अब नारा वस के धल वाले मुस्वर गांकरी प्रेम की चनुती प्रेम की पुगार की मेरे राजी मैंने तो आपको प्रेम से बस में कर लिया जब चड़े प्रेम के रस विर्धाम दाने बस प्रेम गम अलग की करी रह लोग की खोले ज़ग कि मैंने प्रेम से आपको बस में कर लिया है तो आपकी समर्थ ही नहीं कि मेरे से अलग हो जाओ कि आपकी बिसेस्ता है आप हर तरह से समर्थवान है लेकिन आपकी भी कुछ कमजोरिया है जो आपसे प्रेम करता है आप उसके बस मेरे जाए आप चाहा कर भी अलग नहीं कर स एक अक्षरती थे जो कोपियों को रिजाने के लिए ब्रेज में सब कुछ कर सकता है राधा के पाउं भी पकड़ लेता है को पिया करते है कि तुम नाच होगे नाच होगे तुम तुम यह मक्षन देंगी उन्हाजता भी है क्या संसार का कोई दिवी दिता इसा करने के सामतर कोट राज बैकुंट के नावे इतके खिंसमा एक छण के लिए भी जदी हम अपने हिदय की प्रेम की दिष्टी खोल लें तो उसके समक्ष करूण बैकुंट के राज भी के हो जाएंगे फिर भी हम राजी से क्या मांगे बेपार में बेक्ति नोकरी फुत्र की प्राप्ति समाज में बढ़े जदी राज जी आपके समक्ष खड़ी हो जाएं तो क्या मांगेगे आप संसार की मरस्ती तो मांगेंगे को इल्म मांगेगा जो समयजदार होगा बुद्धि वर केंगे कि में जे बानी का इतना जयान देदीजिए कि मैं ही अकले सारी दुनिया में जाग सब्सक्राइब हो जाएं बड़ी आप लोकी चीज़ें नहीं मांगेगा कोई स्वाइबी मांगेगा कोई हुक्म की सोभा मांगेगा हुक्म हाच्छत साल को दियो सो अपने राज बड़े-ब्रह्मुनी भी इससे बंचित नहीं है अब इतक में आप प्रसंग पढ़ते हैं जब स्रीजी अनुप सर जाने लगते हैं अब बुद्धिदयी भीम को जागरित बुद्धी का प्रिकार पिट्टी कर दो परेरामी को क्या मिला तार्तम की सकती तार्तम के रास्यों को खोलने के कलाम है कागत लालदाष जी को सभी धंगंतों का जान उनको दिया और हुकम किसको दिया यह विद्टक में आता है हुकम हाथ सत्रसाल को दियो सोब जब पन्ना जिम्हें पदाघते हैं तो हुकम की सारी सोभा महरजाथ छेतर साल जी को दिए लेकिन यह बत बताईए राजी ने यह निम्ते तो दे दी लेकिन एक अक्स्रक्ति एक हुद्धे की भी प्लाएं कि किसी ने पर सासन करना क्यों ने से करें मेरे दिल के दर्द की एक साहब जानी पाड़ और कोई ना मिल लिए यह महामतिजी के हुद्धे की प्लाएं अब उसरुसामर्थ हैं पाड़ी में करते हैं कि मेरे एक लवशे मेरी एक अच्छा क्या संकेत मातर से ऐसे इस ब्रह्मान जैसे करोणों ब्रह्मान लएक को प्राप्त हो सकते हैं यार सजा दे सकत हैं पर्शों मुसमों लेकिन एक समानी में मानों की तरह लीडा कर रहे हैं जैसे कोई पहचान नहीं पाए कि माया अमन उतारे सिरी महामत मेरा टोन एक वगार सुन्दर साथ उनके से चर्चा सुनते हैं कई अउगन लेवे घनी का करे आप भी आउगन कि उन्हें महामती जी के अंदर के वल अगुनी अगुन नचर आते तभी तुकाय उन्होंने बेंगात्मक भासा में काया है कि रूम रूम कई कोट अगुन ऐसी में करी गुनेगा ये तो कही में गिंती पर गुनी को नहीं सुमाद क्या हैं बढ़ापे जब वे देशेंजी के तन में आते हैं जब वो मीराज के तन में आते हैं तो हमारी माया की आंके उन्हें के सुरुप को पहचाम नहीं पाती है और उनके मुक्स से बीवास्व करके इस अब निकल पाती है सच पुछा जाए तो यदि हमने अंतर दिश्टी खुले होती तो महामती जी के धाम हिर्दे में बैठे लिए अपने प्राणिस और एक्षराती दिवल सुरुप की पहचान कर लिए और यदि छटे दिन के लिला में जदी हैं हमने ये इस्तिप्राप्त कर लिए होती तो हम और गुवर्त में भी ये नचर आता है कि हमारी आत्मा के हिर्दे में कौन बशता है कि हमारी आत्मा के प्राणवल्ला बशता है जिसके पास अनांद प्रेम अब areas जिन एक्छाओं की पूर्ति करना चाहते हैं इसके लिए महर सागर का घुठा पाटते पुर्न एक्षाओं के पुर्ति तो यहां के देवी देवता भी कर सकते हैं हनुमान जी भी कर सकते हैं विश्न भगवान भी कर सकते हैं ब्रह्मा जी भी कर सकते हैं संकर जी भी कर सकते हैं फिर भी राजिक क्या है आप एक अबोट्सिस की तरह जैसे एक अबोट्सिस अपना सब कुछ अपनी माँ पर छोड़ दिया रहा है इसको भी सब्सक्राइब कि मेरी माँ कुछ मेरा रहा है कि अधिया है वाया है कि पूरे देश में परंपरा यहीं है रच को प्रशी को अपना हिरदय कर तो किजिए फिर्श से प्रेइम करते हैं इस खुछ चाहत नहीं रखिया आप कहीं भी देख सकते हैं पुरे प्रजिलीला में देख लिए गोपियों ने हिक्ष्स से कुछ कि महांगा नहीं आपना हिर दे दिया मेरा कुछ नहीं मांगते हैं मेरा को विछ दिया जाता है कि मेरा कि सिक्र्ष्ट का प्रेम प्रसाथ समझ करके पी जाती हैं जिन्ता तो आगे कर्ष्ट को कर लिए वो मंत्र पाठ नहीं करते कि मेरे कृष्ण मेरी रक्षा करो मेरे रक्षा करो कभी आंसों नहीं पाते हैं जो होगा उसके चिंता किसको करने हैं जो उसका आराथ दो कि अभी तुका है मैं अधेन करनी नहीं पांत रिखिला ऐसी समर्पण भावना हमारे अंदर आचाए इसे बड़ी किर्पा और क्या हुआ है वह समर्पण वह प्रेम हम अपना हिर्दे लुटा देंगे तो राजी का हिर्दे लूट लेंगे लेकिन हम व्यापारी जो ठज़े हम सोचते हैं कि हम अपना हिर्दे कैसे दे सकते हैं कि हमें अपनी कमियां भी मालू है हमें अपना हिर्दे तो अपने पत्ति को दे रखा होता है पत्नी को दे रखा होता है बच्चों को समाज को दे रखा होता है जो हिर्दे पहले ही दूसरे का हो चुका है वो राजी को कै से तुझ है सच दो जो किसी को समर्पीद नहीं होगा वही गिर्दे तो राजी के लिए समख्र法 Ba अ ऐस से कि राच की सबसे बड़ी मेर का क्या है इन मई में डुप आशको अ यह आप पात्वेश्टें यह आ कपार सुपाव sigui चाको मुतलक बक्सित लिए इस चपाई के साम्नें लिए तियाको पार 100 फाहँ है जाको मुतलत बक्सी सो सबसे भड़ी क्रिपार है लगत अधो में के बंदन सेब गतियेश कि संसार्य कि बंदन तो अपने तात्म बारी के ज्ञान के प्रकास में आप छोड़ सकते हैं संसारिक आंकार को आप छोड़ सकते हैं बहुत सरल हो जाएगा जिसका बारी का चिंतन रहेगा वो अपने सारीरिक संदरिक आंकार नहीं रखेगा कि धान की प्रभुता का हघकार नहीं रहते हार लोग दर की प्रभुता का का करें है संजरों कि माय को छोड़ देखा लेकिन कि अब वह इते हैं चक्षा तरा रहें तो भावशी को पाद अससे वान का बहुत देखेंकर अब जियान में सामने तुक सबुंझे लिगे कि इसको मेरे सामने क्या आता है यह भी तो हमकारा है कि आपके तन से कोई अलोकिक लिला हो गई आप सेवा करवाने बैठ करें इससा मेरी सेवा करें मेरे तन से तो राजी लिला है यह भी तो एक काम कारा है कि अपको तरगिक बड़ी जागनी कर लें सबसे मेरे तंसय राष है तुसीffen से लेलाने कि आपको यह कुछ LIKE क्योंकि आप आपको प्रहतना हरा जैसा हoreगि करें तभी आपने सोचाएं कि राजीन जो दिल में लेते जा रहे हैं आपके तंस में होता जाता है लांदाज जी करतन तो कर्ट पूतली है भी में बाइक कर पूतली है यहां तकी मिराज करतन भी कर्ट पूतली है अब देखिए अदर पहले कि भेज देते हैं जाओ और अब जेब को संदेशा देख कर दो आओ को ना अधेस आता है कि अभी समय नहीं आया क्योंकि अभी हद्वार चल देखा समय आ रहे हैं उन्हा बुला लिया जाता है अब सुचिए मुल सर्थ से तो कभी भूल नहीं हो सकती है महामती जी का जो दिल है जो मिराज के जीव पर विराजमान है उस दिल से पकाराती है और वो निमंतर के लिए और वरंजेब को बेदने के लिए संदेशाब देने का अदेश होता है अंदर विराजमान राची रुख वादेश को देशी का देश होता है तो हम अपिर जीव पर दो हम अपनी अमसार कारी करने के पर हैं किमरें अब्सक्राइब ये आत्म पर वह पर यह होता है परात्म के वह में हम भूब जाते हैं हम अपनी परात्म का हुदें का प्रतिविंग मानकर अपनी आत्मा के हर्दे को राजी पर समर्पित कर देते हैं इसमें नुन नचना हो कहीं बुद्धी के दोड़ना हो कि मेरा तु है तुम जो चाहे है वह करना है कि मुझे यह नहीं सुचना है कि करना एक करना है आपके इच्छा मेरी इच्छा आपका अधे है हाई यह मेरा सब कुछ है जदि कि हम हैं अमीज्ञ में आ लेते हैं तो यह बहुत बड़ी कृपा होती स्थी राजी का दर्शन कर लेना बहुत बड़ी बात लेकिन इससे भी बड़ी बात है दर्शन करने की भावना से उपर जाना कि इस देशन जी के तन से एक लीला भी राजी ने कराती हम सबको सिखापन देने के लिए कि ऐसा नहीं समझना चाहिए कि सद्गुर्धन इस देशन जी बहुत बड़ी गलती कर दियों यह तो लिला कराई जाती है उन दोनों तरनों से ताकि हम उन गलतियों को दो राई नहीं हमको तो राजी ने सब कुछ करके दिखा दिया है जरू अल्ला करी बंदिगी यामी उनकी मैं तो गुना कर यहीं पर जो मांग लिया है जैदी पूर्ण समर्पन हो जाएगा तो उसमें कहना तो नहीं पड़े कि मेरे तन से जागनी कराऊ जाची उची सतन में बैठी है उची सतन से आडिका लेला कर रह हैं सब संदर्शाथ उस तन को राजी का शुरूप मान रहा है फिर भी हासी के लिला हो रही है कि सब संदर्शाथ से उससी पारिस सद्कुर्ण देवचेंजी करवाते हैं कि राजी मेरे तन से जागनी ला क्यों नहीं करवाते हैं यह क्या है है इसका करण क्या है राजी की म कि इस तिरिष्टी के लिला इसी है कोई अपना दिल देना नहीं चालता और जिस्ते अपना दिल दे दिया वह राज्जी का दिल ले सकता है और इससे बड़ी उपलब्दी कोई नहीं और यह कब होगा माहे खुदी के बंद़ कोट बोड़ने के बार। इन माहमे डुब्या सकोई चाहें लौकित माहों या अध्यात्मिक रमाहे राजी के दर्शन की भी माहे को हटाईए, राजी का गुई जान आपके पास है इसको भी हटाले जब ये सारे बंदनों से आपड़ी हो जाएंगे, तब तो आप अपना हिद दिल दे पाएंगे, श्री देवचन जी के तन से ऐसी लिला क्यों करेंगे, कि ज़्यती राज्जी हमारे अंतर्ण बैठ जाएं, हमारे तन से लिला करने लगें, फिर भी हम यह न सोचे, कि राज् कि आपने भी फूर्ण समर्पर्ण नहीं किया था, वो अपना हिर्दे नहीं दिया था, आप उस छोटे बच्चे से भी हार जा रहे हैं, जैसे कि मैंने कहा, छोटा बच्चा अपना सब कुछ तो मां के हाथों में सोपे रखता है, उसको पता है कि मां मुझे देखेगी, खिल पिलाएगी मेरी सुरक्षा करें, आपको विश्वास क्यों नहीं होता रहा है, क्योंकि आप प्रेम के आगे अपनी बुद्धी को दोड़ाते हैं, प्रेम क्या है, फिर्दे के समर्पर्ण का नाम है, अपना चित दे देना, चित में कुछ नहों, मन में कुछ नहों, इसमें मैं खुदी के सबसे बड़े पर्दे को भीर दिया, और ये राजी की सबसे बड़ी मेहर होती है, इस ही को करते हैं, मैं दिख्या दिल विचार के इसका हक का जित, आपने सो रक्षरा देर के हुदे में चो कुछ इसक है, जब हमारे हुदे में आजाए, तो ये सब्सक्राइब नूर सागर से लेकर रस सागर तक हर पल अपने निस्वत का असा सोगे सनमंद मुलकों में तुफ़ाँ पल छोड़ा जाए निस्वत के सागर कि रस्तारा क्या है हम यहीं बैठे बैठे अपनी परात्म का हर पला नौकर जब हम अपने आखें बंद करें तो हमें अपना मिटी कतन नजर ना आए बलकि यह ऐसा लगे कि जो स्यामाज का सुरूप हो वही मेरा भी सुरूप है हम लौकि क्रिया कलापों में भी यहां ना सुन्दर साथ में भी अस्थानों के उपर लेकर के बहुत मतवीर किसी को कोई कश्ट होता है तो बड़े अस्थान की तरफ बागता है बड़े अस्थान आप समझते हैं वहां जाने पर मनत पूरी हो जाए किसी परमंस का अश्रम हो कोई बड़ी पूरी हो सोचते हो कि इस तन को लेकर के वहां जा रही है उस तन के हिर्दे में तो महीं बैठाओं हक रजीक सहरेक से आड़ो पठ्यद्वार खोली आके समझ की देखती ने देखे भरता है अगर देखती ने देखे भरता है जो प्रान की नली से भी निकट है उसको हम कहां खोज दिए बाहर को कि अगर शाथ अपने लोग की कमनाओं की पुर्ति के लिए कड़े के को भी होकर के पीता है मैं मना नहीं कर रहा हूं पीचिए श्री जी का सुरवाद है लेकिन लोग की कमना ही तो मिठेंगे मैं तो करता हूँ कि उस श्रीजी को अक्षराधीत को अपने हिर्दे मंदिर में आप क्यों नहीं देखते हूँ आप देवी देता कि तरह है नारियल चड़ाने लगते हैं भोग पुरसाचे मैं इस सब के लिए माना नहीं करता हूँ किसी को सब करें लेकिन इसे आगे को जो महर्क है अपना हिर्दे राजी को दे रेनां है अपने आगे की जो लिला हुए सब कुछ उनके उपर सौप देना आएं टाजिय गया आजशित मु घड़ें जब अपना हिर्दे दे देंगे उस दिन पता चलेगा कि राजी तो आपके बस मेंने जब रेम के रश हुए धाम दनी को बस करना कोई नहीं चाहता है महामती जी की जो पीड़ा है यह अभक एक साह्म जाने बाद और नहीं औरarmed की महामती जी खादे से सब कुछ हो सकता है चाहिए तो एक पल्लवय कर सकते हैं सो कुछ कर सकते हैं कि प्लड़ा क्या है और आइसा तो कोई ना मिल्या में जासो कर विख्यातू वह हुद्धे तरस रहा है कि अच्छरा तीत मेरे हेड़े में विरद्मान होकर मुझे अपनी सारी सोभा दिये मेरे धा मिर्द्में बैठे हैं और यह सारे सुन्दर साथ मुझे राज्ची मान करके रिज्धा तो रहे हैं लेकिन कोई भी सुन्दर साथ मुझे बस में नहीं करना जाए आप सोचे कि ब्रज का सिरुख कर दोêu चांग जोड़ी से मक्हन क्यों चोड़ीघ करता है क्या छोड़ी से मक्हन के लिए नासने लगता है कि फडंद मकः प्रेम चाहता लिए और कशद्मा कर लिए है एक अविध गोपियों सब्निक ये लिए वही चाहती है कि मिसम нравति जी क्या वीराکर हम आध्य कोई मेरे से इतना प्रेम करें कि मुझे बस में कर ले यह बिढार है अचलर हो सकती कभी पीड़ा से बधित नहीं हो सकती यFA किन प्रेम की पुकार इसी होती है जिसमें शर्बु सक्त इमान भी प्रेम के घूल्प में तो नीवास के में और सकते हैं करन को आता है रस्मगन changer नीयक होड़ है जो प्रेम के करिश्में मदों हो जाता है नोख सकता है नहों सकता है नअरू शकता है इस फिर जिए चम् clear कर भानी होती है राची उसको प्रें मैं पूरी तरस नहीं तूप उत तो मुझ से कुछ बोला ही नहीं चल सकता है इससे हैं तुम्दर साथ सरीयत के जीस मार्ग पर चल रहा है जिसमें चुनेरी चाहने वालों की चुडियां और साड़ी चाहने के एक लंबी लाइन लगती है कि मैं मंदेल में जाता हूं कि समझ्या होती है कि मैं अक्षणातीत के सामने रुपीय क्या चड़ाओं ऑग यदि मैं अपना दिल नहीं दे सका तो सो का आए पान्सो का नूट दे करके मैं कितना बड़ा पान कर रहा हूं लेकि लोग परंप्रा के उनसार में दुसरों से धर् करवा देता हूं कि चलिए किसी कारी में सिवा के कार्ट में खड़ जाए लेकिन अक्षराटीप को कि दर्वे भीट करना में जी पहुत एक अपमान सलता हुआ हमारा हिर्दे उसका है तभी तो हमारा हिर्देस्वर है हम उसकी चाहत के विना कुछ नहीं कर सकते हैं अब देख ज्यान तो मिल जाएगा लेकिन देख्षण चाहिए और देख्षण में मुझे तुम्हारा मन चाहिए और यह का करके चल देते हैं जनक सोचते हैं कि मैंने तो अपने मन अपने गुर्देव को दे दिया इस मन से मैं कुछ भी सोचता हूं तो मेरे लिए पाप लग जाएग उस मन से सोचना विचारना बेंद कर देते हैं मन ही तो सारी बंदरों का कारण जिस मन से सोचा विचारा नहीं चाहेगा वो मन समाधिम में प्रवेश कर जाते हैं और यहीं होता है सिंगासन पर बैठे बैठे तीन दिन तीन रात बीत जाते हैं बहुतर गंटे बीत जाते है जनक के पास आते हैं अश्टावकर, पुछते हैं जनक क्रमिज्यान चाहिए कि तेक नही गुर्दियों मुझे सम मिल गए अश्टावकर पुछते हैं अब उठ जाओ तुम्हें सब कुछ मिल गया कि मैं कैसे उठूँ मैंने तो मन आपको दे रखा है कि अश्टावक्र कहते हैं कि जनक तुम मेरे आदेश से उठो मैं यह कट बात काना चाहता हूं कि हमारी जागनी लिला में क्या कोई जनक जैसा हुआ है जनक तो माया के जीव है एक तरह से हम तो परम्दाम की ब्रहमात्मा कलाते हैं कि क्या हमने अपना मन अराध्य अपने प् ज्यान को पाने की जिजासा में अश्टावक्र मन मांगते हैं और वो जनक दे देते हैं क्या हम अपना मन राजी को दे देते हैं कभी हम स्वार्थी बैपारी हैं चतुर बैपारी जो मेर सागर की कुछ आपईयां पढ़ देते हैं राजी यह कर दो यह कर दो लेकिन हमारी चतुराई उस कौवे की चतुराई है जो ज्यादा चतुर बनने के प्रयास में भक्ष को भी खाने लगता है रेक्षी हमारी आत्मा के दहां हम्हित एमने बच्ठे में लुच्ठे में आपको अपना हिर्दे दिया आपकी आत्मा की चाहतेर के लिए जब वो म्हराज के तन में बैठता है तो भीगाफ्षा में मांगे हुए अण को वो स्वैंन عمर घृण करना होता है जिसके परमधा अनन्थ सुख है वे इस संसार के धूप सिथ वर्षा को सांता है किसके लिए की आत्माओं की जागत्ति के लिए मुचक्ष कि क्रेंगों को नहीं देकते हैं आपने असे सिक्षक के सिंगार की जागतियफ के बढ़न के कि अपने खूले ऑंगों के पोकारता है किसके लिए ताकि हमारे पत्थर हिर्दे में कुछ को मलता का इसास हो जाए वो जानता है कि मैंने जब बांसुरी बजाई थी तिनको बहुत अच्छी लगी थी और 36 एक दोने ने 36,000 में अपना तन छोड़ दिया था तू बुला रहा है तो तेरे लिए हम इस संसार को छोड़ कर आजाने लेकिन जागनी के ब्रह्मान में कितनी बड़ी हासी हो रही है कि नक से सिक तक साथ बार सिंगार का वर्णन करने के बाद भी वो ये कहता है कि मैं हक नजीक सहरक से आड़ो पटने दौर मैं तुमारी हिर् फिर भी कोई अपना हिर्दे को देना नहीं चाहता है और इसको देवी दिखता बना दे जाता है यह तो हमारी समाज के फूल है जो परमधाम का अलोग की जान अतरित होने के बाद ही नौधा भक्त की घुट्टी पुला देता है कि तुम्हें यह चड़ाना है तुम्हें य दुनिया वाले जिस तरह से मंत्र का पाठ करते हैं उसी मंत्र को सवर उपर बना दिया जाता है कि मंत्र पाठ करो महा मंत्र है इसका इतनी बार पाठ करो इतनी बार माला करो इतनी बार पड़िक्रमा करो उन्हीं क्निजी को मना नहीं कर सकता हूं जीवसिष्ठी वहीं करेगी लेकिन जिसके हिर्दे में विवेक ज़क्चुऑ ज हुआ उठकि अपने प्रणेस प्रणेशवर को अपने धाम हिर्दे में को करो है हमका प्रणेसवर को एक एक चरण हमारे लिए बहुत कुछ करता है राजी की सबसे बड़ी कृपा कि हमें मैं खुदे के बंदनों से तोड़ देगा चाहें अध्यात्मे को प्लद्दी हो या भौती को प्लद्दी हरु प्लद्दियां हम राजी को सौंपते हैं जैसे कि एक महाराजा 16 साल कि सब कुछ है कि स्रीची के चड़ों में सौंपते थी कोई नहीं रादिया कोई भी जागरत ब्रहमात्मा अपनी उपर ले करके कुछ नहीं करती है हमारे लिए सिखाफन है कि जती हम भी उन पतिचिनों पर चलेंगे जिसमें अतीत के ब्रहमुनियों ने व्केश चलन रखें और हम अपना हिर्दय राजी को सौंपनेगे वेटे वेटे हम अभास कर लेंगे हमारे हिर्दय में ही संपुर्ण परम्धा बसता है और उस हमारे धान मिर्दय में हमारा यूगल शुरू पिराजवाएं तो हर पल हमसे अनंत गुना प्रेम करता है हम प हैं कि हम बिख्यां दिल मूमिन मेहर सागर फिराजमान है क्योंकि मेहर करने वाला जब आग गया तो उसके हिरते मेर कसागर भी तो हमारे सरे में विराजमान है जह बतेक संसार की मैं हमारा पीछा करती रहेगी और अपनी अध्यात्मिक उपलब्दियों की भी मैं हमारा पीछा करती रहें कि तो हम इस रहस्त को नहीं संब्सक्राइब सबसे बड़ी बात है अपना दिल के मत देतीजी राजी को अपने अस्तित को मिटा दीजिए फिर देखें आप उसके उपर सासिंफ करने लग जाते हैं करश्ट शक्रीच में यहीं भाववक्त कया है महामति जी के आत्मा करती है कि राची आप अच्छी तरह से जांते हैं कि मैंने बिरज में रहा है कि रहा है है यह यह प्रेम की अ बीड़ा ही तो है कि एक पुकार पर सबने सरीर छोड़ दिया चित्वनी में कहा जाता है कि हम कुछ समय के लिए भूल जाएं सरीर छोड़ने के बाद किसी के लिए नहीं कहा जाती है केवल सरीर भाव से जीव भाव से परे होने की बात कही जाती है हम बीरे के कुछ आंसों में स्वैम को भुला तो दें लेकिन चितुनी से जब उठते हैं तो माया की गंद बरी अंकार हमारा पुना पिछा करने लगती है और यही सबस्वे बड़ी बाता है इन सारे बंदरों को तोड़कर जिस चण हम अपना हिर्दे दे देंगे उस चण में मेहर के सागर की वास्तिक पैचान होगी हम हक में हक हम हमें और हक बिना सब ख़़ग तु मेरे में मैं तेरे में जो तू है वो मैं हूँ जो मैं हूँ वो तू है और यही है जीवन का सर्वस जिससे हम मेहर मांगते हैं उसको हम समझते ही नहीं उसको लोग की कमनाओं की पूर्ति का एक साधन समझते हैं मैं राजी से प्रयाटना करता हूँ कि सब सुन्दर साथ पर ऐसी किरपा करें कि राजी उनके दिल को समझ चाहें जब हम राजी के दिल को समझ चाहेंगे तो मैं अपना दिल लुटाने भी कोई जिजक नहीं और जिसने अपना दिल लुटा दिया वो राजी का ही दिल लुट लेगा और चुछ ने राजी का दिल लूट लिया उससे बड़ा भागिसाली स्रिष्टी में ना कोई था ना है और ना कभी हो सकेगा महामती जी का ही रहें इसलिए तरप रहा है कि कोई मेरा दिल तो लूटने वाला पैदा हो जाए लेकिं कोई लूट नहीं पा रहा है कि एक चुनोती है राजी की तरफ से कोई अच्छ रातीत का दिल लूटे अच्छ रातीत का दिल तो वही लूटेगा जो अपना दिल लूटा चुका होगा और राजी के दिल में प्रिवेश का अपले स्टित को हमेशा के लिए समाप्त कर चुका होगा इसी को करते हैं मेरी नजर प्रारते हूं लेकिन यह सच है वाणी का कथन यही है जो मैंने का इसलिए जो बाते मैंने कही है कि भाई मैं जय क्यों नहीं बोलता हूं कि वह इसी संदर में मेरे से जय बोलना बहुत कठी हो जाता है लेकिन इस समाज को बोलते रहना चाहिए कि मंच संचालन के परकिखिया ही कि बोलना पड़ता है नो बोले तो क्या बोले तो इसलिए लोक रीती है और आत्मा के द्वारा प्रितम को पुकाने के रीती अलग होती है क्योंकि मेरे फ्रीम की न्यारी जियुशन सार प्रीम का मारग से सब्सक्राइब से अलग है कि मैंने जो कुछ कहा है कि तरतम बाड़ी और धाम कर्मतों के अमसार कहा है फिर भी जादी किसी को खेद हो तुमें चाहूं करा हुआ कि अ कि